रेलवे को अधिक आधुनिक बनाने वाला, नागरिकों को अधिक सुरक्षा और सेवा देने वाला सिद्ध होगा। एक लंबे अरसे के बाद देश अनुभव करेगा कि सच्चे अर्थ में हमारी रेलवे ये भारतीय रेलवे है। पिछले कुछ दशकों से एक बिखराव महसूस होता था, टुकड़ों में सोचा जाता था। पहली बार समग्रतया भारत के विकास को ध्यान में रख करके रेलवे बजट में बल दिया गया है। 21वीं सदी का भारत, इसकी नींव इस आधुनिक रेल बजट में दिखाई देती है। विज्ञान और टेक्नोलॉजी का भरपूर उपयोग आने वाले दिनों में हो। रेलवे जैसा तंत्र एडहॉक रूप से नहीं चल सकता। हर प्रकार के निर्णय प्रक्रिया के लिए, नए विजन के लिए, नए इनिशिएटिव के लिए इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म होना बहुत जरूरी होता है। रेलवे का ये बजट इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म को बल देता है। चारों तरफ भ्रष्टाचार के खिलाफ सामान्य मानवी का रोष है। ये बजट ट्रांसपेरेंसी को बल देता है, इंटीग्रिटी को बल देता है। रेल का विस्तार भी हो, रेल का विकास भी हो, यात्रियों की संख्या भी बढ़े, यात्रियों की सुरक्षा भी बढ़े। रेलवे सिर्फ यातायात का साधन नहीं है, रेलवे भारत की विकास यात्रा का ग्रोथ इंजन है। इस बार का रेलवे बजट इस बात को सिद्ध करेगा कि DESH KE VIKAS MEIN RAILWAY एक अहम भूमिका निभाता है। आजादी के बाद अगर रेलवे पर हमने बल दिया होता तो आज विकास की नई ऊंचाइयों को पाने में रेलवे सहायक होता। देर आए दुरुस्त आए, हमने 2014 से विकास की इस गति को, विकास की इस ऊंचाई को आरंभ किया है। मुझे विश्वास है कि रेल यात्रा में सफर करने वाले यात्रियों को सुखद अनुभव होगा और DESH KE VIKAS से जुड़े हुए लोगों के लिए ये विकास का विश्वास देगा। भारत में रेलवे विकास के कुछ नए आयामों को भी बल दिया गया है। सवा सौ करोड़ का देश यात्रियों का देश है। भिन्न भिन्न संप्रदाय यात्रा करने के आदी हैं। उनके लिए विशिष्ट व्यवस्थाओं की जरूरत को रेलवे पूरा करने जा रहा है। वैश्विक इकोनॉमी का ये युग है और ग्लोबलाइजेशन का जब एरा है तब हमारे पोर्ट सेक्टर को रेल कनेक्टिविटी की बहुत जरूरत है। विश्व व्यापार के लिए ये जो इनिशिएटिव लिए गए हैं वो भारत की आर्थिक संपन्नता के लिए एक बहुत बड़ी ताकत बनेंगे, ऐसा मेरा विश्वास है। ये रेल बजट इंटरिम बजट आने के बाद का बजट है। बहुत कम समय है, लेकिन जो इनिशिएटिव लिए गए हैं वो इस दिशा को दर्शाते हैं कि हम रेल को कहां ले जाना चाहते हैं, साथ-साथ रेल के माध्यम से हम देश को कहां ले जाना चाहते हैं। न सिर्फ रेल को कहां पहुंचाना ये हमारा मकसद नहीं है, रेल के माध्यम से देश को किस ऊंचाइयों पर पहुंचाना ये भी हमारा मकसद है और ये सरकार का ये सपना पूरा होगा।